कांग्रेस से BJP में गए हार्दिक पटेल चुनाव लड़ेंगे या उनको टिकट नहीं मिलेगा, इन सवालों को लेकर कई अटकलें लगाई जा रही थी, लेकिन सभी अटकलों पर विराम लग चुका है और गुजरात के वीरमगाम से हार्दिक पटेल BJP के उम्मीदवार बना दिए गए हैं। इन तमाम मुद्दों पर संवाददाता गोपी घांगर ने हार्दिक पटेल से खास बातचीत की है, सुनिए जरा।
हार्दिक, पाँच साल पीछे चले जाइए, 2017 में इसी BJP का आप विरोध कर रहे थे, आज उसी के टिकट पे चुनाव लड़ रहे हैं।
सामाजिक आंदोलन विरोध से ही पैदा होते हैं। सामाजिक आंदोलन पूर्ण हो जाते हैं तो जन्म से किसी के विरोधी नहीं है। अगर वीरमगाम असेंबली में आप लोगों से पूछेंगे तो यहाँ को भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने में हमारे पिता की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। तो सामाजिक आंदोलन अलग चीज होती है। अभी अगर आप किसी मार्ग पे चल रहे हैं तो वो मार्ग है यहाँ के विकास का, भारतीय जनता पार्टी के साथ रहकर उनकी मजबूती का। तो मुझे ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ता कि पहले क्या था आज क्या है। अगर प्रेजेंट को मैं देखता हूं तो मेरी जिम्मेवारी इस असेंबली के विकास के लिए है। नरेंद्र भाई मोदी और अमित भाई का जो विकास मॉडल है उस मॉडल को और मजबूत बनाने का है और वीरमगाम का जो तहसील है उस तहसील को अन्य तहसीलों के माफक और विकास के पथ पे आगे ले जाने के लिए जो काम करना है उस जिम्मेवारी पे मैं आगे बढ़ रहा हूँ।